Hello students, welcome to Shiv Shankar GK GS. Shiv Shankar GK GS में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों का चल रहा था पैरामेडिकल प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए जीके का सामान्य ज्ञान का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वीडियो पूरा देखना है और एक एक क्वेश्चन को अच्छे से समझना है और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर भी करते रहना है।
पहला क्वेश्चन कहता है, उधम सिंह नगर जिला निम्नलिखित में से किस राज्य में है? Option A Punjab, option B Uttaranchal और ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश और ऑप्शन डी राजस्थान। तो उधम सिंह नगर जिला जो है वह उत्तर प्रदेश में है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? Option A Mizoram, option B Manipur और ऑप्शन सी नागालैंड और ऑप्शन डी मेघालय। तो कहता है कि निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? तो वह है मेघालय। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग कौन से राज्य में स्थित है? Option A Himachal Pradesh, option B Rajasthan, option C Paschim Bengal और ऑप्शन डी जम्मू एवं कश्मीर। तो क्वेश्चन है कि भारत की जो सबसे बड़ी सुरंग है जवाहर सुरंग, वो किस राज्य में स्थित है? तो वह है जम्मू एवं कश्मीर में। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि माउंट एवरेस्ट नाम किसके नाम पर रखा गया है? ऑप्शन ए इंग्लैंड के सम्राट के नाम पर, ऑप्शन बी शिखर पर चढ़ने वाले पर्वतारोही के नाम पर, और ऑप्शन सी भारत के एक महासर्वेक्षक के नाम पर, और ऑप्शन डी भारत के वायसराय के नाम पर। तो देखिए क्वेश्चन कहता है कि माउंट एवरेस्ट का जो नाम रखा गया है वो किसके नाम पर रखा गया है? तो जो रखा गया माउंट एवरेस्ट का नाम वो रखा गया आपका भारत के एक महासर्वेक्षक के नाम पर रखा गया है। तो यहाँ पे आपका right answer option number C. उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि खैबर दर्रे से कौन से देश जुड़े हैं? ऑप्शन ए भारत एवं पाकिस्तान, ऑप्शन बी भारत और अफगानिस्तान, और ऑप्शन सी अफगानिस्तान और पाकिस्तान, और ऑप्शन डी अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान। तो देखिए खैबर दर्रे से जो देश जुड़े हैं वह देश है अफगानिस्तान और पाकिस्तान। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी।
उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में नहीं स्थित है? ऑप्शन ए में दिया है पीलीभीत और ऑप्शन बी में दिया है बहराइच और ऑप्शन सी में दिया है लखीमपुर और ऑप्शन डी में दिया है हरदोई। तो कहता है कि जिला उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में स्थित नहीं है, तो वह है आपका Hardoi. Right answer option number D. अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा शहर सुदूर पूर्व में स्थित है? Option A Lucknow, option B Jabalpur और ऑप्शन सी हैदराबाद और ऑप्शन डी चेन्नई। तो शहर सुदूर पूर्व में जो स्थित है वह लखनऊ स्थित है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है निम्नोक्त भारतीय राज्यों में से कौन सा लगभग इतना बड़ा है कि जितना यूरोप की राष्ट्र पोलैंड? ऑप्शन ए में दिया है बिहार, ऑप्शन बी में दिया है उड़ीसा और ऑप्शन सी में दिया है महाराष्ट्र और ऑप्शन डी में दिया है मध्य प्रदेश। देखिए कहता है कि कि इतना बड़ा कौन सा राज्य भारत का जितना कि यूरोप का राष्ट्र जो है पोलैंड है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र। उसके बाद आपका अगला नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से राज्य को भारत का बाघ राज कहा जाता है? Option A Himachal Pradesh, option B Gujarat और ऑप्शन सी मध्य प्रदेश और ऑप्शन डी असम। तो बाघ राज्य जो कहा जाता है वह कहा जाता है आपका मध्य प्रदेश को कहा जाता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि भारत की सिलिकॉन वैली निम्नलिखित में से किस शहर में है? Option A Dehradun, option B Bangalore और ऑप्शन सी हैदराबाद और ऑप्शन डी श्रीनगर। तो सिलिकॉन वैली जो है वह भारत के बेंगलोर शहर में है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित जिलों में कौन सा भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है? Option A Gorakhpur, option B Jaipur और ऑप्शन सी किन्नौर और ऑप्शन डी कुल्लू। तो देखिए कहता है कि जिलों में कौन सा भारत के अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है, तो वह है आपका Kinnaur. Right answer option number C. उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है। Option A Port Blair, option B Kavaratti और ऑप्शन सी माहे और ऑप्शन डी आइजॉल। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की जो राजधानी है वह है आपका पोर्ट ब्लेयर। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित दरों में कौन सा सतलज घाटी में पड़ता है? Option A Nathula, option B Jelep La, option C Shipki La और ऑप्शन डी सेराब्रथांगा। तो देखिए कहता है निम्नलिखित दरों में से कौन सा सतलज घाटी में पड़ता है? तो वह पड़ता है जो सतलज घाटी में Shipki La. Right answer option number C. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कैलाश मानसरोवर की यात्रा पर जाने वाले तीर्थयात्रियों को तिब्बत में प्रवेश करने के लिए किस दर्रे को पार करना पड़ता है? ऑप्शन ए में दिया है खारडुंगला और ऑप्शन बी में दिया है रोहतांग और ऑप्शन सी में दिया है लिपुलिख और ऑप्शन डी में दिया है नाथुला। तो देखिए कहता है कि कैलाश मानसरोवर की यात्रा पर जाने वाले तीर्थयात्रियों को तिब्बत में प्रवेश करने के लिए किस दर्रे को पार करना पड़ता है? तो वह है आपका Nathula. Right answer option number D. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि पंचशीर घाटी कहाँ स्थित है? Option A Lebanon, option B Afghanistan और ऑप्शन सी जम्मू तथा कश्मीर भारत और ऑप्शन डी सीरिया। तो पंचशीर घाटी जो स्थित है वह है आपका अफगानिस्तान में स्थित है। Right answer option number B. उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है भारत का प्रथम सौर शहर कौन सा है? Option A Anandpur Sahib, option B Mumbai और ऑप्शन सी बंगलौर और ऑप्शन डी दिल्ली। तो भारत का प्रथम सौर शहर जो है वह है Anandpur Sahib. Right answer option number A. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से वह पर्वत श्रेणी कौन सी है जो भारत में सबसे पुरानी है? Option A Himalaya, option B Vindhyachal और ऑप्शन सी अरावली और ऑप्शन डी सह्याद्री। तो देखिए कहता है वह पर्वत श्रेणी कौन सी है जो भारत में सबसे पुरानी है? तो वह है आपका Aravalli. Right answer option number C. उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है भारत निम्नलिखित में से किस गोलार्ध में स्थित है? ऑप्शन ए उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध, ऑप्शन बी दक्षिणी और पूर्वी गोलार्ध और ऑप्शन सी उत्तरी और पश्चिमी गोलार्ध और ऑप्शन डी उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध। तो भारत जो है स्थित है वो उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है रेड क्लिफ लाइन निम्नलिखित में से किन देशों के बीच सीमा रेखा है? ऑप्शन ए भारत और बांग्लादेश, ऑप्शन बी भारत और भूटान और ऑप्शन सी भारत और चीन और ऑप्शन डी भारत और पाकिस्तान। तो रेड क्लिफ लाइन जो है वह भारत और पाकिस्तान देश के बीच सीमा रेखा है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी।
उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, विद्युत उत्पादन के लिए नगर अपशिष्टों का प्रयोग करने वाला भारत में पहला शहर कौन सा है? Option A Kolkata, option B Mumbai, option C Delhi और ऑप्शन डी चेन्नई। तो कहता है कि विद्युत उत्पादन के लिए नगर अपशिष्टों का प्रयोग करने वाला भारत का पहला शहर जो है वो है आपका Chennai. Right answer option number D. उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, निम्नलिखित में से कौन सी उच्च भूमि तेलंगाना पठार का अंग नहीं है? Option A Aravalli, option B पश्चिमी घाट और ऑप्शन सी पूर्वी घाट और ऑप्शन डी सतपुड़ा। तो देखिए उच्च भूमि तेलंगाना पठार का अंग नहीं है तो वो है आपका अरावली। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, सलतोरा पर्वतमाला कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए लद्दाख में, ऑप्शन बी विंध्याचल के साथ और ऑप्शन सी काराकोरम पर्वतमाला के एक अंग के रूप में और ऑप्शन डी पश्चिमी घाटों के एक अंग के रूप में। तो कहता है कि सलतोरा पर्वतमाला जो स्थित है वह है काराकोरम पर्वतमाला के एक अंग के रूप में। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, निम्नलिखित में से वह विदेशी देश कौन सा है जो अंडमान द्वीप समूह के सबसे निकट है? Option A Sri Lanka, option B Myanmar, option C Indonesia और ऑप्शन डी पाकिस्तान। तो देखिए कि वह विदेशी देश कौन सा है जो अंडमान द्वीप समूह के सबसे निकट है, तो वह है पाकिस्तान। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान निम्नलिखित में से कहां पर स्थित है? Option A Visakhapatnam, option B Delhi और ऑप्शन सी देहरादून और ऑप्शन डी चेन्नई। तो भारतीय जो पेट्रोलियम संस्थान है वो है आपका देहरादून में। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, जवाहर सुरंग किस राज्य में है? Option A Himachal Pradesh, option B Jammu और कश्मीर और ऑप्शन सी उत्तरांचल और ऑप्शन डी गोवा। तो जवाहर सुरंग जो स्थित है वो है जम्मू और कश्मीर में। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। तो स्टूडेंट्स ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के पास। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा।